हेलो दोस्तो मेरा नाम है जैसागर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल यह अर्व उन्बक्सिंग तो भाई हो एक बार फिर से एक नई वीडियो में सवागत है आप लोगों का आज हम उन्बक्सिंग करेंगे Splendor BS6 के कुछ पार्ट मतलब कुछ किया हमने एक इपार्ट लिया है बैसिकली ब्रेक का पैडल लिया है हमारे पास नया आया था इस टॉक में भी सोचा आप को अन्बक्सिंग बना के दी जाए इसकी और दिखाया जाए कि कितना मेहंगा है इतना मेहंगा मैं तो देखके हैरा होगे आप भी हैरान हो जाएंगे आपको दिखाएंगे बीच में हमने दिया हुआ है बेस थ्री और उससे पहले इस प्लेंडर के जितने भी मॉडल आते थे उनका ब्रेक पैडल और अभी हमने ब्रेक पैडल लिया बहुत बिल्कुल अलगे ब्लाब ब्रेक पैडल का तो मैं अगर आपको बिल्कुल भी अंदाजा है तो मुझे कमेंट्स करके अभी बताइए क्योंकि फिर मैं आन्बॉक्सिंग करके दिखा दूँगा फिर कैसा बताएंगे फिर आप देखी लेंगे तो नकल हो जाएगी नकल मत करना फटा वट से आप लोग कमेंट करके बताईए क क्या रीजन हो सकता है कि BS6 Splendor का brake pedal इतना महंगा है तो चलिए भई, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दिता हूँ कि अगर आपने मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो पटापट जाईए, link description में मिल जाएगा, जाईए मुझे Instagram पर फॉलो करिए वहाँ पर भी मैं काफी सारी चीजों की knowledge डालता रहता हूँ, छोटी-छोटी Reels और Story बताता रहता हूँ, तो भाई स्टार्ट करते हैं Unboxing और दिखाते हैं आपको brake pedal तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे BS3 से और यह हमने हीरो के अंदर ही लिये हैं, दोनों brake pedal लिये हैं, भाई हीरो के जैनून पार्ट दिखाना ही अपना जो है, एक मात्र उदेश है चाहें वो हीरो हो, बजाज हो, TVS हो, होंडा हो या फिर vendor हो, बस जैनून होना चीए, लोकल नहीं, लोकल से अपने का दूर दूर तक कोई रिलेशन नहीं है, तो भाई, यह हमारा हीरो का जैनून पुर्जा है, जो की है brake pedal और splendor का है, दिखा देते हैं, आपको थोड़ा करीब से, देख लीजिए, बात नंबर है, इसका 465 00 KCC 710S product pedal, brake manufacturing है, इसकी दूसरा महीना 2022 नेट कॉंटिटी एक पीस, दूसरा महीना 2022, यानि की अभी latest है, सिर्फ और सिर्फ एक महीने पुराना भी नहीं हुआ अभी तो यार खेर, MRP है 220 रुपए, सिर्फ और 220 रुपए, इंक्लूडिंग ओफ और टेक्स इतना सस्ता यार, मतलब genuine brake pedal इतना सस्ता है, मुझे नहीं लगता कि आपको local brake pedal भी इतना सस्ता मिलेगा खेर, कभी आप ट्राई करना local brake pedal का right, फिर आपको पता लेगा, गर retailer हो तो खेर, genuine इसके लिए यहाँ पर भाई, यहाँ पे genuine यह सिर्फ local company है, code generate नहीं कर पाती, genuine company हर product के लिए एक नया code generate करती है जिससे यह verify हो जाए कि वो पुरजा जो आपने खरीदा है, वो local है या फिर genuine है तो फटाफट से इसे unbox करते हैं और दिखाते हैं इसकी quality कैसी है क्या इस पर कोई vendor का mark होता है या नहीं होता, तो भाई, खोल लेते हैं और देखते हैं तो अरे खोल गया, खोल जा, सिमसिम शिट, गलत खोल गया क्लो कोई बात नहीं, खोल लेते हैं से यह हमारे हाथ में आ चुका है, break pedal भाई, genuine break pedal की तो बात ही अलग है, यह मतलब इतना ज़्यादा हम हटा देंगे हम इसे, तो यहाँ पर भाई, कुछ, 6H कुछ coding लिए है, बाकी चिट लगा रखीती इन्होंने, यहाँ पर 12 21 कुछ coding है, C03 1221, उसके लाब यहाँ पर भाई, यहाँ पर अगर break pedal की बात करी जाए, quality की, तो quality एक number है, quality के बारे मैं, तो जितनी बात करूँ मैं, उतनी कम है तारीफ तो, मतलब, बस, क्या ही बोलू यार, बहुत ज़्यादा, मतलब, बहुत ही ज़्यादा जयन होना, और वैसे, इसके अंदर BS3 का जो break pedal, इसके अंदर कुछ ऐसा है, नहीं, simple सा break pedal है, 220 रुपे का तो वर्थ है इतना ही होना चाहिए थे, इससे ज़्यादा होना भी नहीं चाहिए था, क्योंकि ऐसा कुछ है ही नहीं, 220 से ज़्यादा होने वला है किसमें, खेर आप आते हैं अपना असली मुद्दे पर BS6 का break pedal हमने लिया हुआ है क्यों लिया हुआ है, reason है इतना महंगा है बहुत ही ज़्यादा महंगा है, इससे तीनवंगा महँगा है, तो सुछ आपको दिखा दिए जै तो भई, तीनवंगा से भी ज़्यादा है तीनवंगा तो दूर है, तो सबसे एक दो हजार एकिस भई पूरी का पूरा एक साल पुराना है नेट कॉंटिटी वनपीस, MRP है साथ सो पैसट भई यह तो एक साल पुराना है इसलिए साथ सो पैसट है, अब मुझे लगता है एक साल के अंदर सायद कॉमभी ब्रेक की वज़े से भी यह महगा हो सकता है और बाकी देख लेते हैं खोलके ब्रेक पैडल के साथ साथ और ऐसा क्या इसके अंदर दिया हुआ है कि यह इतना महगा है, तो करते हैं इसे अन्बॉक्स, फटाफट से अन्बॉक्स कर लेते हैं देखते हैं इस पैडल को तो भाई यह हमने box को खोल लिया है और आ गया है हमारा brake pedal box को करते हैं side भाई hero का genon box है और इस पे भी UPI code detail वगएरा दीव यह देख लेते हैं UPI code वगएरा देखिए इस पे भी दिया हुआ है चाहो तो आप इसे भी verify कर सकते हो इस code को number पे भेजोगे या फिर यहाँ पे यह QR code दिया हुआ इसे भी scan करोगे तो इसकी detail आ जाएगी QR code को scan करने से तो यह जो है भाई break pedal है अब खोल के निकाल लेते हैं बाहर break pedal को पन्नी के अंदर यह pack है दो-तिन बार लबेर रखा है इसे तो निकाल लेते हैं बाहर तो भाई आ गया हमारा break pedal अब देखें जरा क्यों था इतना महंगा तो भाई break pedal के अंदर जो है break pedal के अलावा देखें तो अगर बहुत कुछ इसमें अलग से दिया हुआ है क्या क्या है देख पा रहे हैं आप यह देखिए break pedal का डिजाइन तो लगबग लगबग जो BS3 है उससे मतलब BS3 या Old Model Splendor जो उससे मिलता जुलता है काफी हद तक बस एक इस connector का फर्क है इस वाले connector का देख रहे हैं थोड़ा सा लगबग लगबग अगर देखा जाए तो थोड़ा सा फर्क है इस system की वज़े से ही ये सायद इतना महंगा है वही मैं सोच हूँ यार इतना महंगा कैसे हो सकता है ये comb भी system की वज़े से break pedal जो है इस planner का बहुत जादा महंगा है तो आप इससे थोड़ा सा detail में दिखा देते हैं आपको क्या क्या है ये company जो है इस पर देखो company ने कुछ NS वे NS कुछ लिखा हुआ है NS कुछ shortcut है भाई अब कौन सी company है इसके बारे में research करके आपको बताएंगे अगली वीडियो में और उसके अलावा break pedal को भी connect जो है इस तरीके से किया हुआ है कि यहाँ पर हर चीज detail में सारी मिल जाए तो यहाँ पर cable connect हो जाएगी उसके अलावा और क्या-क्या connect होगा यहाँ पर भी cable connect होगी यहाँ पर भी cable connect होगी और इसके अलावा यहाँ पर कोई spring connect होगी यहाँ पर spring already connect हो रखी है देख पा रहे हैं बहुत सारा मतलब ताम जाम इसमें यार मुझे तो कुछ चीज़े तो ऐसी हैं जो समस्य भाहर है हमारी तो भाई यह जो है ना बहुत ही जादा मतलब बहुत जादा महंगा इसलिए क्योंकि इसके अंदर भाई पूरा complete यहां पर हम देखते हैं क्या लिखा ता रॉड साब असेंबली यानि कि यह जो है यह सायद कोई इसका कनेक्टर है उसके बाद यहां से केबल जाएगी रियर ब्रेक रॉड जो होती होगी वो लगेगी इसमें सायद यह जो बी है आप लोगों को पता है इसके बारे में तो कम मुझे comments करके जरूर बताना और अगर आपने चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर ले ना भाईो वीडियो को like कर देना बाद में आप भूल जाते हो अभी like कर देना तो मिलते हैं दोस्तों किसी ओर दिन किसी ओर नहीं unboxing में तब तक के लिए good bye लेकिन अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो फटा-फट से इंस्टाग्राम पर फॉलो कर ले ना वहापे भी आपन डालते रहता है बहुत सारी चीजे तो मिलते हैं भाईयो किसी और दिन किसी और नहीं अन्बॉक्सिम में तब तक ले गुड़ बाई!